Dr.sanduk ruit के बारे में। Dr.sanduk ruit नेपालियों के लिए और विश्व के लिए भगवान से कम नहीं है। ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने कैटरैक्ट से होने वाले अंधेपन को समाप्त करने का बीड़ा उठा लिया। इन्होंने अपनी इस सर्जरी की कॉस्ट को 90% तक कम कर दिया और जो लेंस बनते थे उसको इन हाउस नेपाल के अंदर इतनी इंटेलिजेंस इन्वेस्ट करी, साढ़े सात हजार रुपए की आइटम है, गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता, उसको ढाई सौ रुपए के ले आए। सवा लाख गरीबों का यह इलाज कर चुके हैं जो पैसा ही नहीं दे सकते, उनका फ्री में इलाज कर दिया इन्होंने, उनको आंखें दी। वो मां जिसके जो अंधी थी, जो देख नहीं सकती थी, उसके बच्चे भी बर्बाद हो जाते थे। मेरी बात समझिएगा, उसके बच्चे इसलिए बर्बाद हो जाते क्योंकि वो उनको देख ही नहीं सकती, बच्चे भी भीख मांगने पे मजबूर हो गए। इन्होंने उस मां का इलाज किया। अब क्या हुआ, अब मां काम कर रही है और बच्चे स्कूल जा रहे हैं। बहुत बड़ा सोशल परिवर्तन, this is called social entrepreneurship. ये हुआ कैसे डॉक्टर रुइत के जीवन में? जब ये छोटे थे ना, तो इनके तीन भाई बहन, उनका देहांत हो गया क्योंकि इनके पास पैसा नहीं था इलाज कराने के लिए। दिल को यह बात छू गई, बहुत दर्द कर गई इनको। तो उन्होंने सोचा कि मैं डॉक्टर बनूंगा, लेकिन पैसा कमाने के लिए नहीं, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। हर आदमी प्रॉफिट पे दिमाग लगाता है, ये प्रॉब्लम पे दिमाग लगा रहे थे। आज इनकी सेवाएं नेपाल से बाहर निकल के लगभग 50 देशों में अपनी सेवाएं दे रहे हैं। रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला इनको, और उसके अलावा हमारे देश ने भी इनको पद्मश्री से नवाजा गया। इनफैक्ट ये वो व्यक्ति है जिनको वास्तव में भगवान जैसा माना जा रहा है आज नेपाल के अंदर। क्यों? क्योंकि बीड़ा उठा लिया है। डॉक्टर रुइत बताते हैं कि आज भी लगभग 2 करोड़ लोग ऐसे हैं जो कैटरैक्ट के कारण अंधेपन से गुजर रहे हैं पूरे विश्व के अंदर, और इनका ऐसा मानना आने वाले समय में यह संख्या 8 करोड़ हो जाएगी, और 8 करोड़ में 90% लोग एशिया के देशों में डेवलपिंग कंट्रीज के ही होंगे। यानी कि जो गरीब देशों के लोग हैं वो इलाज भी नहीं करा पाते, और इसका इलाज संभव है, पर इलाज क्योंकि महंगा था उसको उन्होंने कम करके दिखाया। मेन मुद्दा समझिए, ये माइंड है, बड़ी पावरफुल चीज है। ये माइंड से जो प्लान मांग लोगे वो निकाल के दे देगा। इस माइंड से आप प्लान मांगो प्रॉफिट कमाना है, ये वो प्लान बना के दे देगा। इस माइंड से आप मांगो मुझे पूरी दुनिया की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, ये उसका मॉडल निकाल के बता देगा। आज भी इनका जो पूरा का पूरा मॉडल है वो सस्टेनेबल कर लिया। इसको बोलते हैं सोशल एंटरप्रेन्योरशिप। प्रॉब्लम भी सॉल्व करी और अपनी जेब से पैसा नहीं लगाना पड़ रहा, लेकिन बहुत लो कॉस्ट पे लाके सॉल्व कर दी। मेरी आपकी जिम्मेदारी है ऐसे लोगों का उत्साह बढ़ाने के लिए और हम कंट्रीब्यूट कर सकें इस प्रकार के मॉडल में।